तो हाँ दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में powertrac 439 supermax model के क्लच रिपेयरिंग जॉब को देखेंगे। और पहले जो ओल्ड मॉडल यानी कि पुराने मॉडल में 439 supermax model आते थे, उसके साथ एक इन्वर्टर लगा हुआ रहता था और उसमें डुअल क्लच आते थे। तो आज हम लोग इस वीडियो में उसी डुअल क्लच के रिपेयरिंग जॉब को देखेंगे। और इस क्लच के खोलने का मुख्य रूप से दो रीज़न है। पहला रीज़न ये है कि जब हम उसके क्लच पैंडल को दबाते हैं तो बहुत ज़्यादा ताकत लगाना पड़ता है, यानी कि क्लच पैंडल टाइट है। तो ऐसे क्लच पैंडल को टाइट होने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। क्लच बूश में क्लच शाफ्ट को जाम होना, क्लच रिलीज लीवर का जाम होना। तो इस ट्रैक्टर में क्लच पैंडल के टाइट होने का क्या रीज़न है हम इस वीडियो में देखेंगे। और दूसरा रीज़न ये है कि जब हम पीटीओ शाफ्ट के ऊपर लोड देते हैं तो पीटीओ शाफ्ट काम करना बंद कर देता है और जैसे ही उससे लोड हटा देते हैं तो पीटीओ शाफ्ट काम करना शुरू कर देता है। यानी कि जब हम पीटीओ गियर को शिफ्ट करते हैं तो पीटीओ शाफ्ट घूमने लगता है और जैसे ही उसे हम किसी इम्प्लीमेंट के साथ जोड़ते हैं, जैसे रोटावेटर या किसी और इम्प्लीमेंट में जब हम जोड़ देते हैं तो पीटीओ शाफ्ट घूमना बंद कर देता है और जैसे ही फिर से हम उसके ऊपर से लोड को हटा देते हैं तो पीटीओ शाफ्ट घूमना शुरू हो जाता है। तो आज हम लोग इस वीडियो में डुअल क्लच रिपेयरिंग जॉब को देखेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को SUBSCRIBE कर लें, क्योंकि ट्रैक्टर से संबंधित मैकेनिकल वीडियो इस चैनल पर मिलता है और आगे भी मिलता रहेगा। और SHARE भी करें ताकि हर किसान भाइयों को भी इसकी नॉलेज और जानकारी मिले। तो ज़्यादा समय न लेते हुए हम जल्दी से वीडियो को शुरू करेंगे। तो हाँ दोस्तों, यही है 439 supermax पुराना मॉडल, जो कि इसके साथ इन्वर्टर भी आता था और इसमें डुअल क्लच आते थे। तो ये देखें 439 supermax, और ये अभी भी इसमें इन्वर्टर लगा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं इन्वर्टर के साथ है। अभी भी इसका इन्वर्टर खुला नहीं है। और इसका क्लच पैंडल बहुत हार्ड है, जब हम दबाते हैं तो इसमें ज़्यादा ताकत लगाना पड़ता है। तो इसके क्लच असेंबल को हम खोलेंगे और देखेंगे कि क्या रीज़न है ये क्लच पैंडल टाइट होने का। तो यहाँ से हम क्लच असेंबल से हम ट्रैक्टर को अलग कर लेंगे यहाँ से, इस पार्ट से, और जल्दी से इसे हम इसके क्लच को खोलेंगे। तो हमने इसे क्लच असेंबल को अलग अलग कर लिया है और हम देखेंगे स्टेप बाय स्टेप कि क्लच टाइट इतना क्यों था। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले स्टेप में हम देखेंगे कि इसका क्लच पैंडल को अलग करने के बाद एक बार चेक कर लेंगे कि यहाँ से तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखें क्लच पैंडल को हम दबा रहे हैं, यहाँ से बिल्कुल फ्री है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये बिल्कुल फ्री पैंडल दब रहा है और रिलीज वायरिंग भी अच्छे से चल रहा है फ्री। अब इसका आगे का प्रोसेस देखेंगे, इसका अगला प्रोसेस क्या है।
तो देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं ये डुअल क्लच है और इसमें टोटल छः फिंगर आते हैं, तीन पीटीओ फिंगर और तीन मेन फिंगर। तो इसमें पीटीओ और मेन फिंगर में डिफरेंस होता है आठ मिलीमीटर का, यानी कि पीटीओ फिंगर से मेन फिंगर अधिक ऊंचाई होता है और मेन फिंगर से पीटीओ फिंगर डाउन होता है। तो पीटीओ फिंगर से मेन फिंगर की हाइट आठ मिलीमीटर ज़्यादा होता है और मेन फिंगर से पीटीओ फिंगर आठ मिलीमीटर डाउन होता है। लेकिन अभी ये पीटीओ और मेन फिंगर एक ही हाइट पर आया हुआ है, इसीलिए जब हम कलच पैंडल को दबाते थे तो हमें ज़्यादा ताकत लगाना पड़ता था, क्योंकि एक साथ में पैंडल दबाने के बाद छः फिंगर दबते थे और हमें तीन ही फिंगर मेन दबना चाहिए था, लेकिन पीटीओ फिंगर भी मेन फिंगर के हाइट पे आया हुआ है, इसीलिए एक साथ में जब हम पैंडल को दबाते थे तो छः फिंगर दबता था, इसीलिए कलच पैंडल बहुत ज़्यादा टाइट था और ज़्यादा भी ताकत लगाना पड़ता था। तो आपने देखा कलच पैंडल ज़्यादा टाइट होने का क्या रीज़न था। कलच पैंडल ज़्यादा टाइट होने का मेन रीज़न यही था कि इसके सारे फिंगर एक हाइट पे आ चुके थे और इसी के कारण जब हम कलच पैंडल को दबाते थे तो ज़्यादा ताकत लगाना पड़ता था। जैसा कि देख सकते हैं ये पीटीओ और मेन दोनों फिंगर एक हाइट में है। तो इसे हम क्लच असेंबल को खोलकर बाहर निकालेंगे और फ्लाईव्हील को भी, और इसके सारे फिंगर को एडजस्ट करेंगे। तो डुअल क्लच का सिस्टम क्या है कि जब हम कलच पैंडल को आधा दबाते हैं तो तीन मेन फिंगर दबता है, जिससे कि क्लच एंगेज डिसएंगेज होकर और ट्रैक्टर ड्राइव होता है। और जब हम फिर और आधा दबाते हैं यानी कि फुल क्लच दबा देते हैं तब पीटीओ फिंगर दबता है, जिससे कि पीटीओ गियर शिफ्टिंग होता है। लेकिन यहाँ पर हो ये रहा था कि जब हम आधा पैंडल ही दबा रहे थे तो पीटीओ फिंगर और मेन फिंगर दोनों एक साथ में दब रहा था, यानी कि तीन मेन फिंगर और तीन पीटीओ फिंगर, यानी कि छः फिंगर दबाना पड़ रहा था, इसीलिए क्लच पैंडल में बहुत ज़्यादा ताकत लगाना पड़ रहा था। तो हम इसे अच्छे से पीटीओ फिंगर और मेन फिंगर को सेट करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके क्लच असेंबल हाउसिंग को बाहर निकालेंगे, क्योंकि इसे रिपेयरिंग भी करना है और इसका पीटीओ सिस्टम भी अच्छे से लोड नहीं ले पा रहा था, तो उसे भी देखना है। तो हमने इसके क्लच असेंबल हाउसिंग को बाहर निकाल लिया है खोलकर, और इसके तीन मेन फिंगर से मेन प्रेशर प्लेट के लॉक नट को खोलेंगे और खोलने के बाद इसे एक एक करके डिसेंबलिंग करेंगे और देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से पार्ट्स ख़राब हैं। जो जो पार्ट्स ख़राब हैं उसे हमें रिपेयर करना है, क्योंकि इसका पीटीओ सिस्टम भी अच्छे से लोड नहीं ले पा रहा था, अच्छे से काम नहीं कर पा रहा था, तो उसे भी हमें देखना होगा। तो हम जल्दी से इसके मेन प्रेशर प्लेट के तीन लॉक नट को खोल लेंगे और हम इसके फ्लाईव्हील को भी बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि हमें फिंगर को सेट करना है तो फ्लाईव्हील पे बाहर ही सेट करना होगा। तो हमने इसके तीनों बोल्टों को खोल लिया है और ये मेन प्रेशर प्लेट और यहाँ पे एक डायफ्राम स्प्रिंग लगा होता है जो कि वो मेन प्रेशर प्लेट में चिपका हुआ था, अभी हम आपको दिखाएंगे। तो ये पीटीओ प्रेशर प्लेट, इसे भी निकालेंगे। और उसके बाद पीटीओ कलच प्लेट, तो इसका हाल बुरा है, ये इसका कहानी समाप्त है। और इसीलिए पीटीओ सिस्टम लोड नहीं ले रहा था, क्योंकि ये पीटीओ प्लेट लोड देने के बाद स्लिपेज हो रहा था। तो इसे भी हम चेंज करेंगे। और इसके सारे पार्ट्स को अच्छे से सफाई करना होगा, फ्रेश करना होगा। और इसमें पीटीओ प्लेट डैमेज है तो इसे तो एकदम से अलग करेंगे, चेंज करना होगा। तो ये पीटीओ प्रेशर प्लेट और इसके बाद ये डायफ्राम स्प्रिंग, तो ये इस तरह से बैठा होता है। तो हमें इसके सारे पार्ट्सों को अच्छे से पहले वॉशिंग करना है और अच्छे से सफाई करके ये इसे एमरी पेपर से अच्छे से फ्रेश करना है। इसके क्लच हाउसिंग फेस और दोनों प्रेशर प्लेट के फेस को। और ये पीटीओ कलच प्लेट को तो हमें चेंज ही करना होगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्लिपेज हो रहा था, तो इसे हम चेंज करेंगे। इसी के कारण पीटीओ सिस्टम लोड नहीं ले पा रहा था। तो हमने इसके सारे पार्ट्सों को अच्छे से वॉशिंग करके फ्रेश कर लिया है। और इसके जो डैमेज पार्ट्स थे पीटीओ कलच प्लेट, उसे हमने नया मंगाया। ये ओरिजिनल स्कॉट कंपनी का पीटीओ कलच प्लेट है। तो इसे इस तरह से लगाएंगे। इसकी हब की स्पेस की ऊंचाई ऊपर की तरफ यानी कि फ्लाईव्हील साइड की तरफ इसमें लिखा हुआ भी रहता है, तो इस तरह से लगाएंगे। और उसके बाद ये पीटीओ प्रेशर प्लेट, इसे भी हमने अच्छे से सफाई किया है इसके सारे पार्ट्सों को। तो इसके तीन पिन होते हैं पीटीओ फिंगर में, उसी में मैच करके इसे बैठाना होता है। और इसके पीटीओ कलच प्लेट को हम बिल्कुल मिडिल सेंटर में रखेंगे ताकि हमें ट्रैक्टर को जोड़ते समय परेशानी ना हो। तो इस तरह से बिल्कुल मिडिल में सेंटर रखते हुए, ये बिल्कुल मिडिल में सेंटर होना चाहिए ताकि हमें जब ट्रैक्टर को जोड़े तो ट्रैक्टर को जोड़ते समय कोई परेशानी ना हो सेंटर करने में। और उसके बाद ये डायफ्राम स्प्रिंग, तो इसे इस तरह से बैठाएंगे। पीटीओ प्रेशर प्लेट के ऊपर एक रिंग लगा होता है, उसी पे इस तरह से इसे बैठा लेंगे। और जब हम क्लच को एंगेज डिसएंगेज करते हैं तो ये फैलता और सिकुड़ता है इस तरह से, इस तरह से फैलता सिकुड़ता है और क्लच एंगेज डिसएंगेज होता है। तो इस तरह से अब हम इसके मेन प्रेशर प्लेट को लगाएंगे। तो इसे भी तीन मेन फिंगर के बोल्ट से सेंटर करके और अच्छे से बैठाना होता है। और उसके बाद एक एक करके तीनों लॉक नट को हम लगाएंगे। और उसके बाद फ्लाईव्हील पे कलच प्लेट को डालकर इस क्लच असेंबल हाउसिंग को सेट करके बाहर में ही हम फिंगर को सेट कर लेंगे, तीन मेन फिंगर और तीन पीटीओ फिंगर को, क्योंकि बाहर में इसे सेट करना होता है। और जब हम असेंबल कर देते हैं क्लच हाउसिंग के अंदर तो ये अच्छे से सेट नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसका मेन फिंगर का उसमें कोई स्पेस नहीं होता है सेट करने का। तो हमने इसे सेट कर लिया है जल्दी से। और देखिए इसका अभी हम दिखाएंगे मेन फिंगर और पीटीओ फिंगर की हाइट। तो पीटीओ कलच प्लेट से पीटीओ फिंगर की हाइट 34 मिलीमीटर होना चाहिए, यानी कि 34 मिलीमीटर। पीटीओ प्लेट से पीटीओ फिंगर की हाइट 34 मिलीमीटर। तो हमने इसके पीटीओ फिंगर और मेन फिंगर को फ्लाईव्हील के साथ सेट करके बाहर में ही सेट कर लिया है, क्योंकि यहाँ पे मेन फिंगर को सेट करने में उतना स्पेस नहीं होता है, प्रॉब्लम होता है। इसीलिए हमें ये डुअल क्लच के फिंगर को बाहर में ही फ्लाईव्हील को बाहर निकाल कर और उसमें सेट करके सेट करना होता है। तो इस तरह से हम इसके पीटीओ फिंगर को सेट करते हैं 34 मिलीमीटर। और इसका मेन फिंगर से पीटीओ फिंगर 8 मिलीमीटर डाउन होता है और पीटीओ फिंगर से मेन फिंगर 8 मिलीमीटर अधिक होता है। तो इसी तरह से दोनों फिंगर में डिफरेंस होता है 8 मिलीमीटर का। और जब हम ट्रैक्टर को ड्राइव करते हैं तो मेन फिंगर ही दबता है, जिससे कि क्लच एंगेज और डिसएंगेज होता है और ट्रैक्टर ड्राइव होता है। अब हम इसके मेन फिंगर को सेट करेंगे एक एक करके। तो मेन फिंगर की हाइट पीटीओ प्लेट से 42 मिलीमीटर होनी चाहिए। पीटीओ प्लेट से हाइट मेन फिंगर की 42 मिलीमीटर यानी कि 42 मिलीमीटर। तो हमने इसे भी सेट कर लिया था, ये डेप्थ गेज से देखें 42 मिलीमीटर, इसे भी हमने सेट कर रखा था बाहर में ही। तो इस तरह से हमें इसके फिंगर को सेट करनी चाहिए और इसका मेन फिंगर और पीटीओ फिंगर का डिफरेंस 8 मिलीमीटर का होता है। तो ज़्यादातर हमें मेन फिंगर से ही इसका ज़्यादा ज़रूरत होता है, क्योंकि ट्रैक्टर को ड्राइव करते समय इसके तीन मेन फिंगर ही दबते हैं, जिससे कि क्लच एंगेज और डिसएंगेज होता है और ट्रैक्टर ड्राइव होता है। लेकिन पीटीओ फिंगर से जब हमें ज़रूरत पड़ता है, जब हम पीटीओ सिस्टम से काम लेते हैं, वो भी उसके लिए फुल क्लच पैंडल को दबाना पड़ता है, तब पीटीओ फिंगर दबता है, जिससे कि पीटीओ गियर शिफ्टिंग होता है और पीटीओ सिस्टम काम करने लगता है। तो इस तरह से हमने इसके सारे फिंगर को अभी आप देख सकते हैं, ये पीटीओ फिंगर और मेन फिंगर में डिफरेंस है। ये देख सकते हैं, ये तीन मेन फिंगर मेन फिंगर और ये पीटीओ फिंगर जो कि मेन फिंगर से डाउन है। तो इसी तरह से इसका सेटिंग होना चाहिए। तो एक SUBSCRIBE, LIKE और SHARE ज़रूर करें, क्योंकि सारे किसान भाइयों की इसकी जानकारी मिले। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।